DElEd 2018 बैच के तृतीय सेमेस्टर और DElEd 2019 बैच के प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा होने से आप सभी इससे संबंधित प्रशिक्षुओं को भारी कीमत चुकानी होगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि PNP के द्वारा यह सूचना दी गई है कि उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जब तक अभ्यर्थियों को बिना परीक्षा PROMOTE करने के संदर्भ में दिशा निर्देश PNP को नहीं मिल जाते हैं, तब तक आप मान के चलें कि परीक्षा होने वाली है। अगर इसके बारे में आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करें, वहां पर मैंने डेडिकेटेड वीडियो के माध्यम से आपको बता रखा है कि PNP का क्या कुछ कहना है आपकी सेमेस्टर परीक्षाओं को लेकर के। अब PNP के अनुसार जैसा कि आपकी परीक्षाएं होना प्रस्तावित है और अगर ये परीक्षाएं होती हैं तो आपको क्या कुछ नुकसान उठाना पड़ेगा, चलिए इसको डिटेल में समझते हैं। और इसको समझने के लिए PNP के द्वारा परीक्षा से लेकर के रिजल्ट के बीच में क्या कुछ प्रक्रियाएं होती हैं या फिर कितना समय लगता है, इसको जानना आपके लिए ज़रूरी होगा। DElEd 2018 बैच के प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा दिनांक 28, 29 और 30 जनवरी 2019 को कंडक्ट कराई गई थी और प्रथम सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा दिनांक 26 अप्रैल 2019 को की गई थी, यानी कि परीक्षा शुरू होने के बाद लगभग दो महीने 28 दिन के बाद इनके रिजल्ट की घोषणा की गई थी। वहीं DElEd 2018 बैच के द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षा की मैं बात करूं तो 14, 16 और 17 अगस्त 2019 को इनके सेकेंड सेमेस्टर की परीक्षा हुई थी और रिजल्ट की घोषणा 22 अक्टूबर 2019 को की गई थी, यानी कि लगभग लगभग ढाई महीने के बाद। यानी कि ऑन एवरेज कहा जा सकता है कि PNP के द्वारा परीक्षा कराने के बाद से लगभग लगभग ढाई से तीन महीने का समय लग जाता है रिजल्ट घोषित करने में। अब जैसा कि PNP के द्वारा सूचना दी गई है कि स्थिति सामान्य होने के बाद से जुलाई माह में परीक्षाएं प्रस्तावित हो सकती हैं। अगर हम लोग मान के चलें कि जुलाई अंतिम सप्ताह में भी परीक्षा कंडक्ट होती है DElEd की, तो आप मान के चलें कि रिजल्ट घोषित होते होते लगभग लगभग तीन महीने का समय बीत चुका होगा, यानी कि जुलाई के बाद से तीन महीने जब आप जोड़ेंगे तो अगस्त, सितंबर और अक्टूबर लास्ट में जाकर के DElEd 2018 बैच के तृतीय सेमेस्टर और 19 बैच के प्रथम सेमेस्टर की रिजल्ट की घोषणा हो पाएगी। अब जिनकी दो सब्जेक्ट में बैक लगी होगी उनका तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन जो दो से ज़्यादा सब्जेक्ट में जिनकी बैक लगेगी, थर्ड सेमेस्टर की मैं बात कर रहा हूँ, तो उनको फोर्थ सेमेस्टर में PROMOTE करने के लिए या फिर उसमें प्रवेश लेने के लिए एक तरीके से उनके पास पहले ये क्लियरेंस होना चाहिए कि वह जो दो से ज़्यादा सब्जेक्ट में बैक लग रहे हैं जिनके, वह सेमेस्टर बैक में रहेंगे या फिर स्क्रूटनी के माध्यम से उनको आगे फोर्थ सेमेस्टर की पढ़ाई करनी है। तो दोस्तों इन सब के क्लियरेंस के लिए फिर से स्क्रूटनी का फॉर्म आएगा और कम से कम एक से दो महीने का वक्त स्क्रूटनी में भी लग जाता है। तो आप मान करके चलें कि अगर स्क्रूटनी का प्रोसेस कंप्लीट कराया जाता है तो आपका दो महीने भी अगर आप मानते हैं तो नवंबर और दिसंबर का वक्त आपका निकल चुका होगा।
दोस्तों, अब आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि स्क्रूटनी जरूरी है क्या? तो दोस्तों, जिनके दो से ज़्यादा सब्जेक्ट में बैक लगी होती है वह सेमेस्टर बैक में चले जाते हैं और स्क्रूटनी के माध्यम से अगर उन्होंने दो पेपर के लिए स्क्रूटनी का फॉर्म भरा और अगर एक में भी वह सफल हो जाते हैं तो उनका सेमेस्टर बैक बच जाएगा। तो बिना स्क्रूटनी कराए पीएनपी कभी भी अगले सेमेस्टर की परीक्षा नहीं कंडक्ट कराएगी। तो आप मान करके चलें कि अगर जुलाई लास्ट में आपकी सेमेस्टर परीक्षा होती है थर्ड सेमेस्टर की, तो तीन महीने यानी कि अक्टूबर लास्ट तक आपके रिजल्ट की घोषणा होगी और स्क्रूटनी किसी भी हाल में पीएनपी को कराना होगा और उसमें एक महीने का वक्त दिया जाता है स्क्रूटनी का फॉर्म भरने के लिए और उसके बाद अगर बहुत भी जल्दी की जाए तो एक महीने का वक्त लग जाएगा रिजल्ट घोषित करने में। उस समय को सबको जोड़ेंगे आप तो अब दिसंबर 2020 के अंतिम सप्ताह तक पहुंच जाएंगे। अब स्क्रूटनी के रिजल्ट घोषित होने के तुरंत बाद पीएनपी एक्टिवेट हुआ और आपकी अगर फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षाएं कंडक्ट कराने के लिए अगर नोटिफिकेशन भी जारी करता है तो फोर्थ सेमेस्टर के लिए आवेदन लेने और परीक्षा से संबंधित लगभग पंद्रह दिन का समय चाहिए होता है। तो आप मान करके चलें कि जनवरी 2021 में पंद्रह तारीख के आसपास आपकी परीक्षाएं फोर्थ सेमेस्टर की कंडक्ट कराई जा सकती हैं। और अगर जनवरी 2021 में आपके फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा होती है तो फिर आप इसके रिजल्ट के लिए तीन महीने का वक्त और ले लीजिए, यानी कि फरवरी, मार्च और अप्रैल 2021 के मिड तक जा करके आपका डीएलएड का फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट घोषित हो सकता है पीएनपी के द्वारा। दोस्तों, ये सभी स्थिति तब है जब आपके थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा हर हाल में पीएनपी के द्वारा कंडक्ट कराई जाती है। लेकिन अगर बिना परीक्षा अभ्यर्थियों को थर्ड सेमेस्टर से फोर्थ सेमेस्टर में सीधे promote कर दिया जाता है तो ये सभी स्थितियां कुछ कंट्रोल में की जा सकती हैं। हालांकि पहले ही बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है और अब परीक्षा करा करके अप्रैल 2021 तक deled 2018 बैच का प्रशिक्षण ले जाना कहीं से भी तुक नहीं बनता है। दोस्तों, आप लोग का क्या कुछ कहना है कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।